असलाम अलेकुम दोस्तों गोगी टेक में आपका सब्सक्राइब दोस्तों आज है 14 नौमबर 14 नौमबर का जो स्पेशल है वो है चिल्डरस डे आज चिल्डरस डे मनाने के लिए मैंने फिर से अपने स्कूल को जा रहा हूं जो अपना स्कूल का नाम है रफीस इंटरनेशनल स्कूल तो बैक्रोंड में जो नईस है उसके लिए मैं ख्षमा चाहता हूं क्योंकि हाँ पर एक बोर्वेल का काम चल रहा है तो उसी को मैंने अभी आपके सामें थोड़ा बताता हूं और सिधे चलते हैं अपने स्कूल के तरफ तो फ्रेंड्स हम फाइनली अपने स्कूल को आ चुके हैं तो यहाँ पर देखें बहुत सारे बच्चे आपको नजर आ रहे होगे लेकिन आपको एक बात बता चाहता हूं आज हम जो चिंदरन स्डे नहीं मना पारे क्योंकि जो अपने सेंट्रल मिनेस्टर है जैनल कुमार उनकी जो मौत हो गए उसके करण हम आपर चिंद्रल ड्याज नहीं पना पा रहे तो प्रेयर में देखें कितने सारे हैं पर बच्चे जमा हो चुके हैं सारे बच्चे प्रेयर कर रहे हैं और नेक्स्ट वीडियो हम दूसरे दिन देने की ज़रू खोशिश करूँगा तो फ्रेंग्स फिर से हम अपने स्कूल को आ चुके हैं लेकिन इस बार हम चिंद्रल डे मनाएंगे तो देखिए पूरे बच्चे हाँ पर इंतजार कर रहे हैं कुछी देर में फंक्शन भी शुरू होने वाला है तो कितने प्यारे क्यूट बच्चे हाँ पर हमें नजर आ śni Re 대해서 साथी साथ है साथ हमारे में इस बार हमरी सेखिए और इस कोई बच्चे का नाम पर नहीं ले सकता क्योंकि इस बार इतने बच्चे, हाँ पर है तो यह एक बच्चे का नाम मैं कभी नहीं ले सकता बहुत सारे बच्चे हाँ पर आ चुके हैं तो कितने क्यूट बच्चे हाँ पर दिख रहे हैं तो दिखे सारे के सारे बच्चे अभी हाँ पर आये हैं और बच्चे ही इस के को कट करके इस फंक्शन का शुरुआत करेंगे और हैं पर देखिए अभी बच्चे हाँ पर क केक लेके बच्चों को खिला रहे हैं और इस फंक्शन का शुरुवाद भी कर चुके हैं तो उनको हम बहुत बहुत दिल से शुक्रा बोला चाहते हैं और साथे साथ एक और हमारे सीनियर सर है जो की उनका नाम है शेकिल अहमद नाइकोडी और उन्होंने भी केक काट कर बच् लाएं तो एक देकर बहुत ही खुशी महसूस होती है यूद्क बच्चों के लिए हम एक दिन मना रहे हैं और साथी साथ सारे बच्चों के लिए एक हम गेम भी रखे थे लाइक हैं पर देके बिसकेट बैलेंस इस गेम का नाम है और म्यूजिकल चेर और रदनिंग और कॉ तो बस इतना ही था इस वीडियो में अगर इस वीडियो आपको पसंद आने पर लाइक करना शेर करना और अभी तक मेरी चानल को सस्क्राइब नहीं किया तो सस्क्राइब भी करना क्योंकि मैं इसी तरह आप लिए वीडियो ले आता रहूंगा